गुद मॉर्निंग अब्रिबन वेलकम टू शेशन फो आम हो हिंदी टीचर अलका से आप घर पे अच्छे से होगे पढ़ाई भी कर रहे होगे तो कि आपकी पढ़ाई स्टार्ट हो गई है ठीक है लसन पर आते हैं हम हिंदी वन की पढ़ाई कर रहे हैं सबसे पहले ठीक है औ आपको आपके सारे लेसन्स के बारे में बताना चाहूंगे ठीक है यह आपके सारे लेसन्स है वन हैं भाषा टू वर्ण एवं मात्रायं थर्ड संग्या पोर लिंग फाइव वच्छन नंबर शिच्स पे है सर्वनाम नमबर 7 पे है विशेशन, adjective जिसको आप कहते हो 8 पे है क्रिया, 9 पे काल, 10 पे है कर्ता और कर्म 11 पे है शब्द और वाक्य, 12 पे है आपका योजग शब्द ये सब आपके lessons हैं, उसके बाद आपके शब्द भंडार आएंगे जिसमें नमबर 13 पे है अशुद्धी शोधन, 14 पे परियावाची शब्द, 15 पे विलोम शब्द, 16 पे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, 17 पे है आपका अनेक आर्थी शब्द, 18 पे मुहावरे उसके बाद आपका है पत्र लेखन, नमबर 19 पे, 20 पे अनुछेद लेखन, 21 पे कहानी लेखन, 22 पे अनभो लेखन, अभ्यास प्रश्ट पत्र है और अभ्यास प्रश्ट पत्र टू है यह आपके पूरे लेसंस थे, जिसमें से हम फर्स सेमिश्टर में सिर्फ फोर चैप्टर कवर करेंगे, नमबर वन, नमबर टू, नमबर थ्री, नमबर फोर, भाषा, वर्ण एवं, मात्राएं, संग्या और लिंग, उसके बाद फिर आप इन सारे लेसंस को छोड़ोगे, लेसं थर्टीन पर आओगे, जहां से थर्टीन से लेके एटीन तक मैं आपको कुछ नकुछ उसमें नमबर के परियावाची, अशुद्धी, शोधन, मिलो, मान, एक शब्दों के लिए एक शब्द, थोड़े थोड़े पार्ट में मैं आपको बताती जाओंगी, जिसको आ करते जाओंगे, ठीके, पार्ट एक का डॉक्यूमेंट मैंने आपको सेंड कर दिया था, आपको आई होप मिल गया होगा, और आप उसको फोल के अच्छे से पढ़ रहे होगे, ठीके, होमवर्क आप कम्लीट कर चुके होगे, सहसुलेक मैंने आपको दो-दो करके 4 पेजिस दिये वेदे, जिसको आप कम्लीट कर चुके होगे, ठीके, अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स लेसन की ओ, ठीके, नेक्स लेसन है आपका, पार्ट दो-वर्ण एवं मात्रा, झाल, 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 चीक है, पार्ट दो, वर्ण एवां मात्रा है, अपनी बुक में आईए, आपके बुक में वर्ण की परिभाषा से पहले पढ़ते हैं, भाषा की सबसे छोटी इकाई या ध्वानी जिसके टुकडे नहीं किये जा सकते, उसे वर्ण या अक्षर कहते हैं, ये वाली लाइन मैं परिभाषा की सबसे छोटी इकाई या ध्वानी जिसके टुकडे नहीं किये जा सकते, उसे वर्ण या अक्षर कहते हैं, ठीक है, हम अपने भावों और विचारों को व्यक्त करने के लिए भाषा का प्रियोग करते हैं, ये हम पहले लेसन में पढ़ चुके हैं, इनी मूल अन्यों को जब हम लिखते हैं और लिखने के लिए जो चिन्द का प्रियोग करते हैं, उन्हें ही हम वर्ण कहते हैं, ठीक है, वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है, जिसके टुकडे नहीं किये जा सकते, उन्हें ही हम वर्ण कहते हैं, आई डेफिनिशन लिखते है झाल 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 वर्ण का प्रयोग हम मौखिक और लिखिक दोनों रूप में करते हैं इसका प्रयोग दोनों ही रूपों में किया जाता है वर्ण के सही उचारण और इसको सही लिखना बहुत जरूरी होता है अगर आपको सही उचारण प्रोनसियेशन करने नहीं आएगा आपको सही लिखने नहीं आएगा तो आपको भाशा का सही ज्यान नहीं हुपाएगा जैसे अब अगर मैं रमन खेलता है इसमें तीन शब्दों का प्रयोग हुआ है और अगर मैं इसको तोना शब्द शुरू करो र, अ, प्लस म, प्लस अ, न, प्लस अ दिखा आपको रमन, ये, ये, और लिए ठीक है, यही आपके बन है ये तो आपका बिंजन हो गया ये सारे आपके बन हैं जिनके टुकड़े नहीं किये जा सकते हैं और पी एक्जाम्बल में आपका आ, छोटी, बड़ी, छोटाओ, बड़ाओ, आदी, आ जाएंगे ठीक है, ये था आपका वर्ड, अब आते हैं वर्ड के भेद्ध नेक्स्ट टॉपिक है आपका वर्ण के भे ठीक है वर्ण दो प्रकार के होते है ठीक है वर्ण दो प्रकार के होते है अपने अलकेजी में अ आ छोटी इ बड़ी इ पढ़ा होगा फिर उसके बाद आपने कहrika गहória एलकेजी यूकेजी में आके आपने इनी से शुरुवात की होगे इनी को इनी से ठीक है इनको हम क्या बोलते हैं वर्ण माला वर्ण माला जो है वह आपके दो पार्ट में डिवाइड होता है उसी को मैं पढ़ाने जा रही है ठीके, पहला आपका भाग है स्वर्वर्ण ठीके सबसे पहले स्वर्वर्ण पढ़ते है स्वर्वर्ण में होता है स्वर्वर्ण जो होती है ये स्वतंत्र धौनिया होती है ठीके इनका उचारण अपने आप अर्था बिना किसी दूसरे वर्ण की सहायता के होता है स्वर का जब हम प्रनंसियेशन करते हैं उचारण करते हैं तो उस टाइम पे हम किसी और स्वर या विंजन का यूज नहीं करते हैं कि सहायता नहीं लिते हैं सबज़ में आई वाद आपको? ठीके? हिंदी भाषा में स्वरो की संख्या ग्यारा है कौन-कौन से हैं? आईए देखते हैं आ आ छोटी इ बड़ी इ छोटाओ बड़ाओ विसे रिशी एसे एडी ऐसे आदना ओसे उख्ली ओसे और अग्या छीकिए? वान टू टी पो फाइव सिंख सावन एट नाइट तैन छीकिए? इज्ञारा स्वरोते हैं छीकिए? स्वर्ण जो होते है वो वियंजन भी सहाथा करते हैं कैसे? अभी जब मैं नीचे आपको नेक्स टॉपिक समझाओंगी वियंजन वर्ण तब आपको समझ में आएगा कैसे? ठीकिए? आई देखते हैं यह आपका स्वर्ण था जो इग्यारव होते हैं नमर्ट जो है आपका वियंजन वर्ण टीकिए? जिन द्वनियों में, जिन द्वनियों के उच्चारण में हम स्वर्ण की सहायता लेते हैं उन्हें हम वियंजन कहते हैं ठीकिए? आपके बुक में दिया हुआ है जिन द्वनियों के उच्चारण में स्वर्ण वर्णों की सहायता ली जाती है उन्हें व्यंजन वर्ण कहते हैं हिंदी भाषा में व्यंजिनों की संख्या 33 है किती है? 33, खड़ी ले ये होते हैं 11 और ये होते हैं ठीक है? व्यंजन को पढ़ने में हम स्वर्ण की सहायता लेते हैं जैसे? कम ख, ग, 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 और भी हैं मैं पूरा नहीं लिखूँगी, ठीक है? ठीक है? कर इकने में भी हमने स्वर्ण का ये प्रयोक हिया ख, इकने में भी हमने स्वर्ण का प्रयोक हिखा इसका मतलब कि व्यंजन में स्वर्ण की सहायता लेना बहुत जहीं भी होता है उसके बिना हम व्यंजनों का अचारण नहीं कर पाए आपके पूरे व्यंजन है ख, ख, ग, घ, अंग, च, च, ज, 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 ए, य, ट, ठ, ड, ध, अण, त, थ, द, ध, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, ब, श, स, स, ह ठ, हाँ, च, ज, र, ग, य, भी होता है, वो माले पढ़ता है ठीक है न? नेक्स्ट टॉपिक है आपका संयुक्त व्यंजन मैं स्को रब करूँ, आपने इसको देख लिया है अच्छे से, ठीक है? नेक्स्ट टॉपिक है आपका संयुक्त व्यंजन नाम से ही जैसे लग रहा है कि संयुक्त का मतलब होता है जोड़ना ठीक है? दो व्यंजनों से मिला हुआ शक्त देखें, दो व्यंजनों के योग से बने व्यंजन, संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं संयुक्त व्यंजन कहलाते हैं योग मतलब होता है चोड़ना एक बुस्वे को चोड़ना संयुक्त व्यंजनों के कुल संख्या चार है संयुक्त व्यंजनों के कुल संख्या कितनी है? चार कुल संख्या कितनी है? चार ठीक है? ये व्यंजन है वो चार गन्जन कौन फोश्या है? आउये देखते है चोड़न पर यांशन अर एक है आपका। चार होते हैं पहला है आपका चार त्रा ग्यां और यह है श्राप पहला है आपका कव जोड श्राप दूसरा आपका है जाप प्रस याप ठीके फिर है आपका स्राप त्रा है ना तब प्रस राप ठीके फिर है आपका ग्या जो है आपका जाप प्लस याप ठीके तीन हो गया फिर है आपका शाप ठीके फिर हो गया आपका जाप ठीके फिर हो गया आपका ग्या और प्लस याप इन वर्णों से मिलके बनता है आपका चट्रग या शाप ठीके ता समझ में आया आप देखो चा से वर्ण कौन कौन से शब्द बन सकते हैं चड़ चमा चत्री चड़ चमा चत्री ठीक है अब है नेक्स्ट आपका त्रव त्रिशूल ठीके त्रुटी और है त्रिशा ठीके त्रिशूल त्रुटी त्रिशा और भी वर्ण से सुकते हैं त्रव बीच में भी आता है पत्र है ठीके ठीके चत्र है उसमें बीच में भी आता है कोई बात नहीं ठीके ठीके नेक्स्ट है आपका ज्यान ठीके ज्यान ठीके ज्यान ठीके और भी वर्ण साब बना सकते हैं शद्धा शंक यह आपका सउयुक्त विजन था ठीक है ना जो दो व्यंजनों के योग से बनता है ठीक है ना यह आपके शयुक्त व्यंजनों की वर्ण है कुछ शब्द है जो मैंने आपको बताय ठीक है कोगे और पर नेस्ट आते हैं, नेस्ट है आपका उच्छिप्त व्यंजब, आपको बता है उच्छिप्त का मतलब क्या होता है, उच्छिप्त का मतलब होता है, उठा कर फेक आ हुआ, उच्छिप्त का मतलब आ दे एक तापिक उच्छिप्त व्यंजब, इस उच्छिप्त का मतलब उठा कर पेका हुआ कैसे? देखे ड़ और ड़ वर्णों को उठ्षित दिमेंजिम कहते हैं इन्हें भी वर्ण माला में शामिक किया गया है ये वर्ण माला के ही भाग है पर इन्हें उठ्षित वेंजन कहा जाता है ठीक? क्यो? मैंने आपको बोला ना उठ्षित का मतलब होता है उठा कर फेका हुआ ठीक है ना? जब हम ड़ ड़ काव रंसियेशन करते हैं तो जो हमारे आगे की जीवा होती है वो टर्न करके उपर जाती है और जट्के से नीचे आती है इसलिए हम इन दो वर्णों को ड़ और ढ़ को उठ्षित वेंजन कहते हैं आई बात आपको समझके? प्रबज में? जब हम ड़ और ढ़ का उच्चारण करते हैं तो अमारे हमारी जिवा जिवा मतलब जीव टर्न करके उपर जाती है और जट्के से नीचे आती है तो हम ड़ और ढ़ का उच्चारण करते हैं इसलिए इन्हें उठ्षित वेंजन उठा कर फेका हुआ वेंजन कहते हैं ठीक है? जैसे सीड़ी साड़ी केड़ा पहा सीड़ी केड़ा और भी बहुत से इक्सामपल हो सकते हैं ठीक है? नेक्स्ट ये आपका आयोबवा नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं आयोबवा ये आपके समझ में आ गया? नेक्स्ट पे आते हैं आयोबवा अंग का नाम अनुस्वार और अहा का नाम विसर्ड है अंग ये है आपका अनुस्वार और ये है आपका विसर्ड और इन ही दोनों को हम कहते हैं आयोबवा इन तोन योगो स्वरों के साथ रखा जाता है ये ना तो स्वर होते हैं और ना ही व्यंजन इन से बने शब्दे हैं अंगूर, पंखा, प्रातः, दुखी ठीके ये ना तो स्वर होते हैं और ना ही व्यंजन बट इनको स्वरों के साथ ही रखा जाता है इनका भी जो मतलब प्रनॉंसियेशन है वो हम स्वर की सहायता से ही करते हैं स्वर की सहायता के लिए हम इनका उचारण प्रनॉंसियेशन नहीं कर सकते हैं ठीके लेकिन ये आयोगवा कहलाते हैं ये वर्ण माला में होते जरूर हैं बट इन दो वर्णों को हम आयोगवा कहते हैं समझे में यह बात मेरे ठीके जैसे अंगूर, पंखा, प्राता, दुखी ठीके और इनका उचारण प्रनॉंसियेशन करते समय सबसे पहले स्वर आता है उचारण में पहले स्वर आता है यह है आपका अयोगवा आज के लिए बस इत्ता रखते हैं ठीके डैक्स टारण में फिर आपको मैं इसके आगे टॉपिक अनुना से क्या चंद्रविंदी बताऊंगी मात्राएं बताऊंगी ठीके उसके बाद फिर आपको एक्सेसाइस समझाऊंगी ठीके आज के लिए से बिता रखते हैं आज मैंने आपको पढ़ाया वर्ण की परिभाशा मैंने आपको पढ़ाई वर्ण के भेद पढ़ाया वर्ण में दो भेद होते हैं स्वर वर्ण, वेंजन वर्ण उनकी क्या होते हैं, वो स्वर क्या होते हैं वेंजन क्या होते हैं मैंने आपको बताया संयोग्त वेंजन उच्छिप्त वेंजन और अयोगवा इतनी चीज़े मैंने आज आपको बताई ठीक है तो आज का शेशन यहीं पर खतम करते उसके पहले मैं आपको होवग देदूँ आपके लेसन से रिगार्डिंग मैं आपको कोई होवग अभी नहीं दे रही हूँ क्योंकि अभी कुछ बच्छों ने लिखा नहीं हुआ उसको कॉपी पे आप लिख लीजिए तो नेक्स से मैं आपको आपकी कॉपी में आपकी बुक से आपको कुछिन आंसर या एक्सराइस करने के लिए homebuck धुरु ठिक Хझ न आ आज का homework प्राका देट डालिएगा हुआप थीकि न दो न है तो पेज होब करने है तो पेज होब करने है तो पेज आपको करने है आप इसको करने है ठीक है आई हो आपको मेरी बाते समझ में आई होगी जो मैं आपको समझाया होगा आप इसको घर पर फिर एक बार पढ़िएगा आपको चीजें अच्छे सा समझ में आ जाएंगी ठीक है झाल झाल